नमस्कार, मैं रत्नेश राज, आप देख रहे हैं Indie News. अभी Bihar में चुनाव की तारीख घोषित कर दी गई है। इसी चुनाव पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दानापुर से Kd Yadav जी हैं। अगर आपको चुनाव में टिकट मिलता है तो क्या-क्या आपकी प्राथमिकता रहेंगी?
सबसे पहले हमको पार्टी अगर टिकट देती है, और हम तो इतना जानते हैं कि मेरे पार्टी में सबसे मजबूत दावेदारी है, सबसे मैं पुराना पार्टी का वर्कर हूँ, मैं पंद्रह साल से रेगुलर पार्टी के लिए जी जान से मेहनत करता हूँ, तन मन धन से। मुझे पूर्ण विश्वास है कि मुझे पार्टी सम्मान के साथ टिकट देंगी, और जब सम्मान के साथ टिकट देगी तो दानापुर की जनता के बदौलत मैं सम्मान के साथ उनको सर्टिफिकेट देने का काम करूँगा। और जब मैं विधायक बन जाऊँगा तो सबसे पहले मेरे यहाँ एक ऊपरवार है, एक निचवार है, जैसे एक दियारा एक शहरी क्षेत्र, दो है। तो अभी दियारा क्षेत्र में जो है अभी बाढ़ का स्थिति है, तीन से चार महीना बाढ़ से पूरा दियारा घेर चुकता है, चुका होता है, और पूरे दियारा के भाई बंधु त्राहिमाम रहते हैं, ना उनको कोई सुविधा मुहैया सरकार करा पाती है, ना उनको खाने का कोई राशन दे पाता है। वो टोटली एक कमरे में घिर के रह जाते हैं और जैसे तैसे अपने जीवन को बसर करते हैं तीन से चार महीना। तो सबसे पहले दियारा के लिए मैं एक पक्का पुल का निर्माण कराने का कोशिश करूंगा। दूसरा में है कि दियारा में स्वास्थ्य केंद्र, जो अच्छे स्वास्थ्य केंद्र हो जहां डॉक्टर जा सके, वो कराने का कोशिश करूंगा, क्योंकि दियारा क्षेत्र में स्वास्थ्य नहीं है। दियारा क्षेत्र में अगर किसी तरह का कोई परेशानियां होती है तो उनको शहर में आने पड़ती है, दानापुर टाउन में आने पड़ता है, जिसके कारण बीच में कुछ भी होता है या बहुत कुछ घटनाएं होती है। ये पहला प्राथमिकता मेरा है। दूसरा प्राथमिकता, दियारा के किसान भाई लोग हैं, बेरोज़गार जो भाई सब हैं, बेरोज़गार के लिए भी मेरे पार्टी जो बोल चुके हैं उसके लिए भी मुहैया कराया जाएगा। अब आ गए शहरी क्षेत्र में जो अभी जल जमाव का स्थिति बहुत ही निंदनीय है, और जितने भी स्वास्थ्य केंद्र दानापुर में भी है वो भी कहीं कोई काम नहीं है, जैसे कि तैसे ठप पड़ा हुआ है। इसलिए जब भी मेरी सरकार आती है, मैं दानापुर से विधायक बनता हूं, तो सबसे पहला प्राथमिकता होगा कि जो जो दानापुर में जो थे उसको पूरा करना।
अभी वर्तमान में बीजेपी की विधायिका हैं, कितना मुश्किल होगा ये चुनाव की घड़ी आपके लिए?
देखिए, दानापुर में बीजेपी की विधायिका हैं, वो कहीं दूर दूर तक कोई मुश्किल नहीं है, इसलिए कि जनता को काम चाहिए। जनता जब दानापुर की विधायिका आज पंद्रह से सत्रह साल हैं, सत्रह साल से हैं, आज पंद्रह सत्रह साल हो गया उनको विधायिका रहते हुए, लेकिन एक भी काम अगर कोई गिना दे कि विधायिका की है तो मैं मानने को तैयार हूँ। वो सिर्फ वोट के समय आते हैं, वोट लेके चले जाते हैं। कोई दानापुर का सूद नहीं लेती है, किसी के दुख सुख में शामिल नहीं होती है, कहीं गली रोड रोड नहीं बना पाती हैं, कोई भी एक काम आज तक नहीं की है। उनका नाम आशा सिन्हा तो है, उनके गार्जियन लोग तो बड़ी अच्छा नाम रखे आशा सिन्हा। लोग जाना भी कि चलो भाई नाम इनका आशा सिन्हा है तो हो सकता है कि ये आशा कुछ का किरण जगाएंगी दानापुर विधानसभा में, लेकिन आज पंद्रह से सत्रह साल से जनता उनसे त्राहिमाम हो चुकी है। आशा सिन्हा तो नहीं, लेकिन पूरे दानापुर की निराशा जरूर कर दी है। इसलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से उनको बोलना चाहता हूं कि वो आशा सिन्हा नाम उनका नहीं होना चाहिए था, उनका नाम निराशा सिन्हा होना चाहिए था।
आपके हिसाब से कौन सा ऐसा वादा उन्होंने किया था पिछले चुनाव की घड़ी में जो अभी तक उन्होंने पूरा नहीं किया है?
उन्होंने तो चुनाव जब आप तो खुद जाते, मीडिया बंधु है, आप खुद इंटरव्यू लेते होंगे, वो तो आते हैं तो अपना एक आध को नहीं दो चार सौ वादा करके जाते हैं कि मैं आपकी आऊँगा तो ये करा दूंगा, वो करा दूंगा, रोड बना दूंगा, नाला बना दूंगा, हेल्थ सुधार दूंगा, शिक्षा सुधार दूंगा, जो टोटल चौपट है। और दानापुर विधानसभा इसके लिए पूछेगा तो पूरा Bihar चौपट है, जो पूरे Bihar में कहीं कोई काम नहीं हुआ है।
जब आप क्षेत्र में जाते होंगे D K Singh, D K Yadav ji, K D Yadav ji, sorry K D Yadav ji, तब कितना मुश्किल रहता होगा आपके लिए? जब आप क्षेत्र में जाते होंगे Kd Yadav जी, तो लोगों की क्या प्रतिक्रिया रहती है आपके लिए?
देखिए, मैं शुरू से पंद्रह साल से, मैं बताया कि पंद्रह साल से जब से मैं पार्टी के लिए एक्टिव हुआ, मैं पंचानवे में छात्र अध्यक्ष था पार्टी का, राष्ट्रीय जनता दल का। लेकिन पंद्रह साल जब मेरी सरकार गई, उस घड़ी से जब हम जो एक्टिव हुआ तो आज तक मैं मैं पार्टी के लिए समर्पित हूँ और हर एक पार्टी का हर एक फंक्शन में मैं बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता हूँ। और अपने दानापुर में, जो दानापुर विधानसभा में किसी को दुख तकलीफ हो, मैं उसमें हमेशा साथ देता हूँ। जहाँ तक हमसे मदद होती है मैं मदद भी करता हूँ। दानापुर के लोग यही चाहते हैं कि केडी जी आप टिकट लेके आइए और यहाँ से सर्टिफिकेट जनता के बदौलत लेके जाइए, क्योंकि पहले से जो विधायिका है वो निकम्मी है, वो कभी कोई काम नहीं करती है। इसलिए अभी दानापुर की जनता बर्दाश्त नहीं करने वाली है कि अब उनको कभी कोई टिकट दे के अब विधायक बनाए।